जैस्रीकरश्ण मित्रो, मित्रो आज आपको हम बताने जा रहें देनिक राशी फल दिनांक 19 फरवरी 2022 शनी वार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टिव भगवान शनी देव की करपा से आज 12 में से 5 राशी वालों की कामना पूर्ण होंगी इन 5 राशीयों में आज हैं मेश, करक, कन्या, वरश्चिक और धनु राशी वाले लोग वहीं अन्य राशीयों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्टरो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्च दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्य का राशी फल नई नई ग्यानवर धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज फालगुनमास कुरुष्ण पक्ष की तरतिया तिथी है शनिवार का दिन है आज दिन की सुरुवात उत्तरा फालगुनी नक्षत्र से होगी और कन्या राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुरियोदे प्रातहकाल 6.56 मिनिट पर होगा और सुरियास तसाम के 6.13 मिनिट पर होगा आज राहुकाल परातहकाल 9.45 मिनिट से आरंब हो करके परातहकाल 11.10 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शूब मांगलिक वा नया कारे शुरू नहीं करें इस समय अवधी में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें आज दिसा सुल रहेगा पूर्वधिसा में तो आज के दिन आप पूर्वधिसा की और मुख करके कोई भी शूब मांगलिक वा नया कारे आरंब नहीं करें पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अती अवश्यक हो तो आज उड़ा दखा करके या अपने इस्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते ही और आज का सर्वसरेष्ट अतीसरेष्ट मुहुर्ट अभी जीत मुहुर्ट आरंब होगा दोपहर बाराह बच के बारा मिनट से आरंब हो करके दोपहर बाराह बच के सत्तावन मिनट तक सर्वसरेष्ट वशूब मुहुर्ट रहेगा इस महुर्त में आप कोई भी शूब मांगलिक वा नया कारिय आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तू की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस शूब महुर्त में आप खरीद सकते हैं तो अब जानी अपनी जन्म राशी के अनुसार आज आपके भग के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे की दिन आपका शूब रहे और कारिच खेतर में भी आपको सफलता मिले तो मेश राशी से आरंब करते हैं मेश राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि सांसारिक द्रश्टी कुण से आज का दिन आपके लिए कुछ बदला हुआ रहेगा भोतिक सुक्सिवधाम वाली वस्तुओं की खरीदारी आप कर सकते हैं विपरित लिंग के साथ अच्छा समय व्यतित करने का समय रहेगा किसी व्यक्ति की मदद के लिए आगे आएंगे तो दिन आपके लिए उत्तम होगा और कारिछेत्र में सत्रों को पराजित आप कर पाएंगे और नए काम की रूप रेखा आप बना सकते हैं विद्यार्थी वरग के लिए समय अतिवत्तम हैं अगर किसी सिक्षण सुनस्थान में एड्मिशन आपको प्राप्त करना है तो आपके लिए मारग आज प्रसस्त हो सकेंगे माता के स्वास्त का आज विशेश ध्यान रखें तो आज के दिन कारिच्षेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राताहका लिश्नान करने के पस्चात भगवान शनी देवता की यथा शक्ती पूजन करें श्रीफल चड़ा करके शमी पत्र अरपित करें और ओम रवी पुत्राई नमा इस महामंतर का अधिक सधिक संख्या में जाप करें एसा करने से कारिच्षेत्र में आपको विशेश सफलता मिलेगी अगली राशी है व्रशब व्रशब राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि अपनी योगिता को विक्सित करने का अवसर आपको मिलेगा और रोजगार से संबंदित ज्यादातर युवाओं की चिंताएं खत्म होगी माता पिता की सेवा का अवसर प्राप्त होगा और परिवारिक बिजनेस में पिता का मार्ग भी आपको मार्ग दरसन मिलेगा फिजूल खर्ची और लापरवाही से आज आपको बचना चाहिए अन्यता आपकी मुस्किले आज बढ़ सकती है रिस्तेदारों से धनका लेंदेन करने से बचे अन्यता आपके रिस्तेख खराब हो सकते हैं आज जो है संतान के विवाह से संबंदित कोई शुब सूचना आपको मिल सकती है आज के दिन शेयर मार्केट में निवेस करना आपके लिए फायदे मन रहेगा तो आज आपको भाग्य का साथ 85 प्रतिस्त प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक 3 है शुब रंग आपका निला रंग है निले रंग का प्रियोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारिछेत्र में विशे सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से हैं प्राता है काल इस्नान करने के पश्चात शनी देवता के मंदिर में काले वस्तर में काले उड़द रखकर के दान करें और शमी पत्र चड़ावें और ओम शम सनेश्चराइनमा इस महा मंतर का अधिक सधिक संख्या में जाप करें एसा करने से कारेच्षेतर में आपको विशे सफलता मिलेगी अगली राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कारेच्थल पर नई योजनाई सकारात्मक परिणाम लेकर के आएगी और भाईयों की सहायता प्राप्त कर पाएंगे अनियोजित खर्चे आपके आर्थिक स्तिति को डावाण डोल कर सकते हैं माता से कुछ वेचारिक मद्भेध हो सकते हैं इसलिए प्रेम पुरुन विभार करें जिसके वज़े से आपका परिवारिक वातावर्ण तनावभरा भी हो सकता है जीवन साती की आवश्यक्ताओं को पूरा करेंगे और आज का दिन खरीदारी करने के लिए अच्छा है विद्यार्थिवरग को अपनी योगिता परकने का आवसर मिलेगा निजी संबंदों में प्रगारता आएगी जरूरी चीजों पर बाच्चीत आप कर पाएंगे तो आज आपको भाग्य का साथ 86 प्रतिसत प्राप्तों होगा आज आपका भाग्य शाली अंक दो है शुबरंग आपका गुलाबी रंग है गुलाबी रंग का प्रयोग कारी चेतर में आज अधिक सधिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी चेतर में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने के पश्चात भगवान शनी देवता के मंदिर में तेल का दान करें काली द्वजा का दान करें और शमी पत्र अर्पित करके ओम पिंगलाई नमा इस महा मंतर का अधिक सदिक संख्या में जाप करें एसा करने से कारेच्छेतर में आपको विशेश सफलता मिलेगी अगली राशी है करकम करकराशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा राजनीती से संबंदित व्यक्तियों को समाज सेवा का अवसर मिलेगा घर में अतिती आगमन का योग है और विद्यारती वरग गुरु जुनों के सहयोग से अपने लक्ष को पूरा करने का प्रेयत न करेंगे अपनी पढ़ाई पर फोकस आप रखें लगन से पढ़ाई लिखाई करेंगे तो काफी सफल रहेंगे कारी छेतर और सामाजिक जीवन में धेरिय वसंयम से काम ले सभी समस्याओं का अंता आप कर पाएंगे पिता का पूरा सहयोग आपको मिलेगा व्यवसाई से जुड़े जातों को ज़्यादा ध्यान लगाने की अवशकता रहेगी जिसकी वज़े से लाप की स्तितियां बहतर होगी कारी छेतर में अधिकारियों से तालमेल आपका बहतर रहेगा तो आज आपको भाग्य का साथ 90 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंकच्छे है शुब रंग आपका पीला रंग है पीले रंग का प्रयोग कारी छेत्र में आज अधिक सधिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी छेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राता है कालिशनान करने के पस्चाथ काले वस्तर में काले तिल रखकर के शनी देवता के मंदिर में अर्पित करें शमी पत्र चड़ावें यथा शक्ती शनी देवता को द्रवे दक्षना चड़ावें और ओम यमाई नमा इस महा मंतर का अधिक सदिक संख्या में जाप करें ऐसा करने से कारेश छेत्र में आपको विशेश सफलता मिलेगी अगली रासी है सिम्वराशिवालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा विद्यारती वर्ग लक्षों को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करेंगे तो सफल रहेंगे सरकारी नोकरी करते हैं तो आज आपको कारेश तल पर ज्यादा ध्यान देने के अवशकता होगी केरियर के लिए संगर्स कर रहे हैं तो वही काम करें जिसमें आपको सम्मान मिलें और घरेलों इस तर पर आपको काफी उतार चड़ा होगा आज आपका भागिशाली अंक एक है शुबरंग आपका नारंगी रंग है नारंगी रंग का प्रयों कारेश तर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारेश तर में विशेश सफलता पाने के लिए आपक अगली राशी है कन्या, कन्या राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज आप कामकाज में सुधार लाने के लिए कई योजनाई तयार करेंगे, किसी वरिष्ट व्यक्ति या मित्र की सलाह पर आपके अटके हुए काम पूरे होंगे, व्यापार प्रतिक बोज भी कम होगा, सायंकाल के समय किसी प्रियजन से उपहार प्राप्ति के योग हैं, तो आज आपको भाग्य का सांथ 80 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्य शालिय अंक 8 है, शुब रंग आपका निला रंग है, निले रंग का प्रयोक कारिछेत्र मे अज अधिक सदिक आप करेंगे, तो आपको विशेश लाप की प्राप्ति होगी, तो आज के दिन कारिछेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए, आपका विशेश उपा इस प्रकार सहें, प्रातह काली इसनान करने के पस्चात, भगवान शनी देवता के मंदिर में, काले प्राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आप प्रातह से ही उर्जाबान स्वयम को महसूस करेंगे, व्यापार या कारिशेत्र में अपने बलबुते पर समस्याओं का हल निकाल पाएंगे, संतान के विवाह आधिकी चिंताएं खत्म होगी, और उनक प्रातह का लिशनान करने के पस्चात गंद पुष्पा अक्षद के द्वारा सनी देवता की पूजन करें, और सनी देवता को पुष्प की माला अर्पित करके मिठाई का भोग लगावें, और ओम मंदा इनमाहन, इस महा मंतर का यथा शक्ती जाप करें, एसा करने से कारिशेत्र में आपको विशेश सफलता मिलेगी, अगली राशी है व्रश्चिक, व्रश्चिक राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, कि राजकी छेतर से जुड़े जातकों को विशेश लाप के योग हैं, मान सम्मान प्राप्ती के योग हैं, व्यापारी वर्ग के लिए आज पहली प्रात्मिक्ता व्यवसाई की तरफ नजर रखना होना चाहिए, साथ ही आप कोई बड़ा निवेसाज कर सकते ही, जिसका आपको फाइदा अवश्य मिलेगा, पारिवैरिक धन संपता में बड़ोत्री के योग हैं, और विद्ध्यार्थी वर्ग को पढ़ाई करने का अच्छा अवसर प्राप्त होगा, पेतरक संपती से संबंदित विवाद, किसी वर गिशाली अंक दो है, शुब रंग आपका सुनहरा रंग है, सुनहरे रंग का प्रयोग कारेच्छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे, तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी, तो आज के दिन कारेच्छेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए, आपका का यथा शक्ति जाप करें एसा करने से कारे छेत्र में आपको विशेश सफलता मिलेगी अगली राशी है धनु धनु राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा राजनीती से जुड़े जातकों को अच्छा जन समर्थन प्राप्त होगा सरकारी छेत्र से जुड़े जातकों को आज लाब होने के प्रबल्योग हैं कोई अच्छी सूचना आपको मिल सकती है जिससे आपका मन प्रसन होगा और पिता के सहयोगवा आसिरवाद से कोई नई योजना की सुरवात आप कर सकते हैं जिसका लाब भविश्य में आपको जरूर मिलेगा आज आपका भाग्यशाली अंक नो हैं शुब रंग आपका गुलाबी रंग है गुलाबी रंग का प्रयोग कारिच्छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारिच्छेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं प्रातहका लिष्णान करने के पश्चात यथा शक्ति भगवान शनी देवता की पूजा करें 21 समी पत्र अरपित करें स्रीफल चड़ा करके ओम यमाय नमा इस महामंतर का अधिक सदिक संख्या में जाप करें इसा करने से कार मकर राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि भविश्य को मजबूत बनाने के लिए किसी नई उजना पर काम करेंगे और विशेशग्यों से सलाह लेंगे तो काफी सफल रहेंगे अगर आप नई नोकरी आदी करना चाहते हैं तो समय आपके लिए सह पर शकता रहेगी सांती पिछले कुछ समय से चली आ रही समस्याओं से मुक्ति आपको मिलेगी तो आज आपको भग्य का साथ 80% प्रतिस्थ प्राप्त होगा आज आपका भग्य शाली अंकछे हैं शुबरंग आपका सफेद रंग हैं सफेद रंग का प्रयोग कारीच्षे को तेल अर्पित करें मिठाई का भोग लगा करके ओम स्री रुद्र गणाई नमा इस महामंत्र का यथा शक्ति जाप करें एसा करने से कारीच्षेतर में आपको विशे सफलता मिलेगी अगली राशी है कुम्भ राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेग जीवन साथी की तरफ से आर्थिक लाब मिल पाएगा और रिस्तों में आपके मजबूती आएगी पिता के स्वास्त का विशेश ध्यान रखें और अपनी दिन्चरिया उसी इसाप से आप तही करें अन्यत्था अधिक भागदोड मांसिक तनाव आपको दे सकती हैं सायंका का प्रयोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी छेत्र में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं प्राताहकाल इस्नान करने के पश्चात शनी देवता क मंदिर में काले तिल का दान करें एक स्रिफल चड़ा करके द्रव्य धक्षना चड़ावें और ओम यमाई नमहम इस महा मंतर का 108 बार जाप करें इसा करने से कारे छेतर में आपको विशेश सफलता मिलेगी अगली राशी है मीन मीन राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस आर्थिक स्थिती आपकी बिगड़ सकती है लाइप में कुछ नए अध्याय जुड़ेंगे जिससे मन आपका प्रसंद होगा इसी अवस्था में रहना पसंद आप करेंगे निवेस से आपको लाप के प्रबल्य होगे करज से आपको राहत मिलेगी व्यापार व्यवसाय मे जीवन सांती की सलाह आपके लिए काफी फायदय मन साबित होगी तो आज आपको भाग्य का सांत 86 प्रतिसता प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक दो है शुबरंग आपका लाल रंग है लाल रंग का प्रयोग कारी छेतर में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारिछेतर में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाइस प्रकार से हैं कि प्राताहकाल इसनान करने के पस्चाब सनी देवता को तेल से इसनान करावें शुद्ध जल अर्पित करके मिठाई का भोग लगावें और ओम्सम सनेश चराइन महा इस महा मंतर का यथा शक्ती जाप करें एसा करने से कारिछेतर में आपको विशेश सफलता मिलेगी तो मित्रो आशा करता हूँ कि आपको हमारी यहत देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैस्री करश्नमित्रों फिर मिलेंगे